महावीर स्वामी जैन धर्म के 24 वे तिर्थंकर थे जैन धर्म के विद्वान महात्माव को तिर्थंकर कहा जाता था जैन परंपरा के अनुसार इस धर्म में 24 तिर्थंकर हुए है इन में प्रथम रिशब देव वे 23 वे पाशर्वनाथ थे अब देखते हैं महावीर स्वामी का जन्म कहां हुआ महावीर स्वामी जैन धर्म के संस्थापक नहीं थे वरन इस धर्म के अंतिम वे लोकप्रिये तीर्थंकर थे भगवान महावीर का जन्म 599 इसापूर्व में वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था इनके पिता सिधार्थ छत्रिय कुल के प्रधान थे उनकी माता का नाम दृशला था जो लिच्छवी वंश के राजा चेटक की बहन थी महावीर के बच्पन का नाम वर्दमान था इनका आरंबिक जीवन अत्यंत सुख में व्यतीत हुआ युवा अवस्था में इनका विवा एक सुंदर कन्या यशोधा के साथ हुआ जिससे उन्हें प्रिय दर्शना नामक पुत्री हुई युवा अवस्था में इस कन्या का विवा जमाली नामक युवक से हुआ जो बाद में महावीर स्वामी के शिष्य बने महावीर स्वामे का ग्रहत्याग आरंब में महावीर ग्रहस्त जीवन व्यतीत कर रही थे परम्तु सांसारिक जीवन से उन्हें आंतरिक शान्ती नहीं मिली जिसके कारण उन्होंने अपने मातापिता की मृत्यू के बाद अपने बड़े भाई नंदी वर्दन से आग्या लेकर 30 वर्ष की आयू में ग्रहत्याग दिया और सन्यासी जीवन जीने लगे 12 वर्षों की कठोर तपस्यावे तब के बाद 42 वर्ष की आयू में रजुपालिका नदी के तट पर एक शाल्व वरक्ष के नीजे कैवल्य यानि पूर्ण ज्यान की प्राप्ती हुई जिसके बाद वे कैवलिन कहलाए कैवल्य द्वारा उन्होंने सुख दुख पर विजय अथार्त इंद्रियों पर विजय प्राप्त की इसी कारण वे जिन यानि विजेता कहलाए तथा उनके अनुयाई जैन कहलाए गए महावीर स्वामी का धर्म प्रसार महावीर स्वामी ने धर्म प्रचार 30 वर्षों तक किया दुस्ट, अनपढ, रूडिवादी लोग उनका विरोध करते थे परंतु महावीर उन्हें अपना ज्यान देकर शांत कर देते थे महावीर के लिए सभी एक समान थे जनसाधारन उनसे अधिक प्रभावित होते थे कौशल, मगद, चमपा, अंग, मिथिला, वज्जी, आधी प्रदेशों में घूम घूम कर धर्म प्रचार किया महावीर स्वामी की सत्य, सरल, वाणी वे जीवन से प्रभावित होकर सेकडों लोग उनके अनुयाई बनने लगी राजा, व्यापारी, जनसाधारन लोग उनके सिद्धान्तों का अनुशरन करने लगी धीरे धीरे उनके अनुयाईयों की संख्या बढ़ने लगी जनसाहित्य के अनुसार बिम्भी सार वे अजात शत्रू महावीर स्वामी के अनुयाई बने थे 527 इसापूर्व में 72 वर्ष की आयू में राजगीर के समीप पावापुरी में भगवान महावीर को निर्वान यानि मोक्ष की प्राप्ती हुई